दोस्तों नमस्कार सुवागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूटूब सेनल पर आज अपने बात करने वाले हैं कि यूणिवर्शिटी एक्जाम का जो टाइम टैबल है पूछ सकते हैं वीडियो को स्टाट करने से पहले बता दो वीडियो को फटा फट शी वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए का क्यूंकि यूणिवर्शिटी के एडमिट कार्ड रिजल्ट और लेटेश्ट इंफ्रमेशन से इसारी और राजस्तान बेश्टी का रिजल्ट वह भी आप उमारी वेफसाइट वागा निकाल सकते हैं यूणिवर्शिटी के एक्जाम रिजल्ट और टाइम टेबल से रिटेट सारी सारी इंफ्रमेशन आपको मिल जाती है अगर आपको किसी यूणिवर्शिटी का टाइम टेब रेक्षोट करते हैं आप बात करने वालों मैं आपको कान से यूढ़े लिक्षाने ला हूं तो यह प्योडिक्वर्यत करने वारेgging दिथर निए सिर्फिका वहां फ्रकार उन्टियक्सेट खोल जायगा यह टीक है जैसे आप नीचा आएंगे तो यह देखिए शेकवाटी युनिश्य टाइम टेबल 2018 यह दियो आए ठीक है आपको करना कुछ भी नहीं है इस वाली लिंक पर क्लिक करना है को कि यृष यृष आपको क्लिक क्लिक रहें तो आपकी सामने उस परकार यसाइश कहले वाला यहाँ पर आपको क्लिक करना है इसकती सब्सक्राइब से से मैं इस लिंक करता हूं तो मैं आफ्-self को सिर्ट क्वूर जाती जैसे आप नीचे आना है यह दफिए यह देखिये ताइम टेबल पीजी एक्जाम ठीक है अब जर्श्ट आपको पीजी वाले पर क्लिक करते हैं अपन जैसे मालों इस पे लिंक पर मैं कलिक करता हूं तो आपके सामने उसका टाइम टेबल हो जारी जो यह पीडिए फर्विट उसकी खुल जाएगी यह देखे पीडिए आफ़ को टाम टेबल आचुका है यहाँ से आप मसी केमेस्टरी का फाइनल एर पाइम टेबल देख सकते हैं और यह आपकी जो एक्जाम है 17 सप्टेम्बर से स्टार्ट होने वाली जो सही आप देख भी चकते हैं नीचे में बात करूं तो मसी बोट नहीं का टाम टेबल है और इसके चाहारा है ममस्य साइकलोजी का ममस्य जोग्रोफी एमकॉम एबेश्टी ठीक है एमकॉम एफम को मुझनेट एजमिनिस्ट्रेशन पाइनले का ठीक है और इसके लाव यह इस टाम टेबल जारी हुआ है में जैसे टायम टेबल जारी होगा information पाले एक आप आमारे चैनल को सबसट्राइब कर सकते हैं वीडियो को लाई कर सकते हैं ज्यादा सब्सक्राइब जैंसा की जिए ताकि वह भी इस टायम टेभल को देख सके हैं अगर आपको किसी और युनिविशिटी का टाइम टेल के बराएं ज़्यादा इंफ्रमेशन सीए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स करके हमें पूछ सकते हैं आपको वीडियो पसंद आप प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए आज के लिए काफी मिलते हैं नेक्स वीडियो म तब तक के लिए धन्यवाद